नमस्कार, मैं ज्योति चौधरी आप सभी का स्वागत करती हूँ Asia News India में। चलिए बढ़ते हैं आज के खबर की ओर। KRK ने फिर लगाया बॉलीवुड वालों पर जेल भेजने का इल्जाम, vikramvedha को लेकर कही ये बात। कमाल आर खान यानी KRK अक्सर ही अपने बयानों के चलते सुर्खियों में बने रहते हैं। बीते दिनों अपने विवादित ट्वीट के चलते जेल में रहने के बाद KRK फिर से अपने पुराने अवतार में लौट आए हैं। हाल ही में KRK ने ट्वीट कर कहा था कि उनकी गिरफ्तारी के पीछे karan johar का कोई हाथ नहीं है, लेकिन अब उन्होंने एक और ट्वीट कर दिया है जिसमें उन्होंने अपनी गिरफ्तारी और vikramvedha को लेकर बात कही है। ऐसे में लोग भी हैरान हो गए हैं, उनके पुराने ट्वीट को लेकर सवाल कर रहे हैं। दरअसल KRK ने शनिवार को ट्वीट कर लिखा, मैं vikramvedha का रिव्यू जरूर करूंगा, अगर फिल्म के रिलीज से पहले बॉलीवुड वाले मुझे दोबारा जेल में नहीं डालते हैं तो। बता दें कि vikramvedha 30 सितंबर को सिनेमा घर में दस्तक देने के लिए तैयार है। इस फिल्म में ऋतिक रोशन और सैफ अली खान मुख्य भूमिका निभा रहे हैं। KRK के ट्वीट को karan johar से जोड़कर देखा जा रहा है। ऐसे में एक यूजर ने KRK के karan johar के उनके गिरफ्तारी के पीछे की वजह होने वाली ट्वीट को पोस्ट कर पूछा तो ये क्या था। वहीं एक अन्य ने लिखा, आपने खुद कहा था कि karan johar और उनकी फिल्म आपकी गिरफ्तारी से कोई लेना देना नहीं है। तो अन्य ने लिखा, भाई कहना क्या चाहते हो, कभी कहते हो बॉलीवुड वालों ने जेल भेज दिया, कभी कहते हो उन्होंने नहीं भेजा। बता दें कि बीते दिनों KRK ने ट्वीट कर कहा था, कई लोग कह रहे हैं कि मेरी गिरफ्तारी के पीछे karan johar का हाथ था, लेकिन ये सच नहीं है। karan johar, शाहरुख खान, ajay devgan, Aamir Khan और अक्षय कुमार, इन सभी का मेरी गिरफ्तारी से कोई लेना देना नहीं है। वहीं KRK को 2020 के दिवंगत अभिनेता इरफान खान और ऋषि कपूर पर आपत्तिजनक टिप्पणी करने को लेकर हिरासत में ले लिया गया था। इसके अलावा उन पर छेड़छाड़ का भी आरोप लगाया गया था। इस खबर में आज बस इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए बने रहे Asia News India के साथ। नमस्कार।